Hello friends, welcome back to food se fitness. हर कोई फेस्टिवल का कोई ना कोई स्पेशल फूड होता है, तो आज हम आपको बताएंगे कि उत्तरायण का स्पेशल फूड क्या है और ये कैसे बनेगा। उत्तरायण का स्पेशल फूड है सात धान का खिचड़ा। कोई लोग पांच धान से भी बनाते हैं, कोई सात धान से भी बनाते हैं। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि सात धान का खिचड़ा कैसे बनेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें।
नई नई रेसिपी और होम रेमेडी को देखने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक कर लीजिए और सबसे पहले देखने के लिए बेल बटन को क्लिक करना ना भूलें।
खिचड़ा बनाने के लिए मैंने वन फोर्थ कप चावल ले लिए हैं, वन फोर्थ कप मैंने जुआर ली है। जुआर को पकने में थोड़ा समय लगता है, इसलिए मैंने इसे रात भर पानी में भिगो दिया था। अगर आप भिगोना भूल जाओ तो आप जुआर को मिक्सी में दरदरा पीस लीजिए। फिर मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून चना दाल और एक टेबलस्पून गेहूं के दाने लिए हैं और इन दोनों को भी मैंने दो से तीन घंटे तक पानी में भिगो दिया था। फिर यहाँ पे मैंने लिया है मटर के दाने, तुवेर, वाल और चना। ये चारों चीजें हरी है और ये चारों चीजें मैंने एक एक कटोरी ली है। फिर एक टेबलस्पून मूंग की दाल ली है, तिल एक टेबलस्पून, एक टेबलस्पून तुवेर की दाल, एक टेबलस्पून साबुत मूंग, नमक और एक टेबलस्पून घी। सबसे पहले हम खिचड़े को मिक्स कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने जो चावल लिए है उसे हम एक प्लेट में ऐड कर देते हैं। इसके बाद हम इसमें मूंग की दाल ऐड करेंगे। फिर हमने जो ये चने की दाल और गेहूं लिया है तो इन दोनों को हमने पहले से ही भिगो के रखा है, तो उसे हम सारा खिचड़ा मिक्स करने के बाद इसमें मिला लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करते हैं तुवेर की दाल, फिर ऐड कर देंगे मूंग और फिर हमने जो ये हरे वाल लिए है उसे ऐड कर देते हैं। इसी के साथ हरे चने, हरे मटर के दाने और हरी तुवेर को ऐड कर देते हैं और इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे। और फिर अभी हम इसमें ऐड कर देंगे हमने जो गेहूं के दाने और चने की दाल भिगो के रखी थी उसे और जुआर को, और फिर इन सारी चीजों को अच्छे से धो लेंगे। खिचड़ी को मैंने पानी से पानी से अच्छे से धो लिया है। अब हम इस इसके लिए पहले पानी को गर्म करने के लिए रखेंगे, लेकिन परफेक्ट खिचड़ा बनाने के लिए आपको अच्छे से माप के पानी लेना बहुत जरूरी है। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी खिचड़ा लिया है, तो उसके हिसाब से हम इसी कटोरी से चार कटोरी पानी ऐड करेंगे। तो चार कटोरी पहले कुकर में पानी ऐड कर देते हैं और पानी में अच्छा उबाल आने देना है। पानी में अच्छा उबाल आ गया है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं नमक। कोई लोग मसाले वाला खिचड़ा पसंद करते हैं तो आप चाहो तो हल्दी, हरी, लाल मिर्च ऐसा भी ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच घी और घी ऐड करने के बाद अब हम इसमें हमने जो खिचड़ा भिगो के रखा था उसे ऐड कर देते हैं और इसमें अच्छा उबाल आने देते हैं।
खिचड़े में उबाल आ गया है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम कुकर का ढक्कन बंद करके पहले हाई फ्लेम पे एक सीटी लगा लेंगे और फिर लो फ्लेम पे पंद्रह बीस मिनट तक अच्छे से पकने देंगे। फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। पंद्रह बीस मिनट खिचड़े को लो फ्लेम पे पकाने के बाद अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसका बिल्कुल प्रेशर खत्म होने देंगे, बीच में नहीं खोलेंगे। कुकर का प्रेशर बिल्कुल खत्म हो गया है। अब हम खिचड़े को खोल देते हैं और आप ये देखिए खिचड़ा बहुत ही अच्छा पक गया है। तो अब हम इसके अंदर हमने जो तिल लिए हैं इसे ऐड कर देते हैं और फिर इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी। घी ऐड करने के बाद अब इस खिचड़ी को हम अच्छे से चला लेंगे। खिचड़ी में जितना मॉइस्चर है वो थोड़ा ठंडा हो जाएगा, फिर सारा मॉइस्चर खत्म हो जाएगा। तो अभी हमारा ये खिचड़ा खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं।
सात धान का खिचड़ा बनके बिल्कुल तैयार है। उत्तरायण के पूरे दिन आप पतंग जगाइए और शाम को ये खिचड़ा बना के जरूर खाइए और आपके एक्सपीरियंस मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए और इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.